नमस्कार फ्रेंड्स, Suman Kaushik Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे केसरी फालूदा कुल्फी। केसरी फालूदा कुल्फी बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है आधा लीटर दूध, बारीक कटे हुए dry fruit. इसमें आप काजू, बादाम, पिस्ता जो आपको पसंद है वो ले सकते हैं। आधा छोटा चम्मच बारीक कटी हुई किशमिश, दो चम्मच शक्कर, ये रेगुलर शक्कर है। आप इसको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच हमने लिया यहाँ पे नारियल का चूरा। इसको आप ना, सूखा नारियल को पीस करके भी मिक्सी में बना सकते हैं। आइए अब शुरू करते हैं कुल्फ़ी बनाना। और ये आठ से दस धागे मैंने लिए यहाँ पे केसर के। अब सबसे पहले हम दूध को उबलने के लिए रख देते हैं। और दूध उबल रहा है जब तक, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि मेरे हर लेटेस्ट अपलोड की नोटिफिकेशन बगैर किसी रुकावट के आपके पास तुरंत पहुंच सके। अब हम दूध को अच्छे से उबल जाने देते हैं। दूध में उबाल आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे केसर के रेसे, dry fruit, नारियल चूरा और शक्कर। अब इनको बराबर चलाते हुए हम दूध को गाढ़ा होने तक पकाएंगे। दूध गाढ़ा होने लग गया। अब हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो करेंगे। इसको जब तक पकाएंगे जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। और फालूदा कुल्फ़ी को हम बगैर सांचे के बनाएंगे, बहुत ही आसान है अगर आपके पास सांचा भी नहीं है तो। और ये बनाने में बहुत ही आसान है, आपने देखा है इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लगते हैं। अब इसको चलाते हुए बिल्कुल गाढ़ा हो जाने देंगे दूध को। दूध बिल्कुल अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, इसकी कंसिस्टेंसी रबड़ी की तरह हो गई है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसका थोड़ा सा टेम्परेचर लो होने तक इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। मिश्रण का टेम्परेचर नॉर्मल हो गया है। अब हम लेंगे दो छोटे गिलास और इसमें डालेंगे मिश्रण। ऐसे। अब हम लेंगे एक सिल्वर पेपर फॉल और उसको गिलास के ऊपर ऐसे लगा देंगे। एक गेटिस की सहायता से इसको सेपरेट करेंगे यहाँ पे।
अब हम इसको बीच में से थोड़ा सा ऐसे कट कर देंगे और इसमें डालेंगे icecream स्टिक इस तरह से। अब हम इनको फ्रीजर में छः से सात घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएं। आठ घंटे हो चुके हैं। अब हम हमने इसको फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। इसको जमने में आठ घंटे भी लग सकते हैं, उससे ज़्यादा या फिर कम भी, क्योंकि यह आपके फ्रिज के टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अब हम लेंगे एक बर्तन में पानी और इसको पानी में रख देंगे। इसको पानी में हम रखेंगे तीस से पैंतीस सेकंड के लिए। तीस पैंतीस सेकंड हो चुके हैं। अब हम इसको पानी से बाहर निकाल लेंगे। और इसका रबड़ बैंड हटाएंगे। पेपर फॉल इसको भी निकाल देंगे। और अब हम इसको ऐसे घुमाते हुए थोड़ा सा घुमाएंगे ताकि किनारे छोड़ दें और इसको बाहर निकालेंगे। इसी प्रकार से हम दूसरी को भी निकाल लेंगे। आपको हमारी ये इजी फालूदा कुल्फ़ी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक शेयर ज़रूर करें। आप फिर मिलेंगे एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।